नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे PHOENIX ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लाया हूँ आप लोगों के लिए। वो टॉपिक है भारत की प्रमुख झीलें। दोस्तों, हर परीक्षा में भारत की प्रमुख झीलों से एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है और आप लोग यही क्वेश्चन गलत कर देते हैं। तो आज से बिल्कुल ये गलतियाँ नहीं होंगी। भारत की प्रमुख झीलों से अगर परीक्षाओं में क्वेश्चन आता है तो आप जरूर सही करेंगे। केवल आपको क्या करना है, 10 मिनट तक ये वीडियो बहुत ही ध्यान से देखना है और मैं गारंटी दे रहा हूँ कि 10 मिनट के अंदर आपको पूरी भारत की प्रमुख झीलें रटा दूँगा। तो दोस्तों, पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखना है और अभी आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं, अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपको यहाँ पर इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियो मिलने वाली है जो परीक्षा से बहुत ही ज़्यादा संबंधित होती हैं और परीक्षा से संबंधित क्या परीक्षा में अक्सर हमारी वीडियोस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, चालू करते हैं भारत की प्रमुख झीलें। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए, जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और हमारी वीडियो का आप एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए भारत की प्रमुख झीलें। तो सबसे पहले मैं बता दूँ, जो भारत की प्रमुख झीलें होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, एक प्राकृतिक होती हैं और एक मानव निर्मित होती हैं। प्राकृतिक झीलें जो प्रकृति से, जो जिनका निर्माण होता है उनको प्राकृतिक झीलें कहते हैं, और जो इंसानों द्वारा निर्मित होती हैं, जिनका मानव निर्माण करता है, वो मानव निर्मित झीलें कहलाती हैं। तो प्राकृतिक झीलों को कई वर्गों में बांटा गया है। प्राकृतिक झीलों को कई वर्गों में बांटा गया है। वो सारे देखेंगे कौन-कौन सी झीलें होती हैं जो प्राकृतिक झीलें होती हैं। तो फटाफट देख लेते हैं। जैसे पहली झील आ गई है विवर्तनिक झील। कौन सी झील आ गई है? विवर्तनिक झील आ गई है। तो कौन सी होती है विवर्तनिक झील? तो धरातल के बड़े-बड़े भाग के धंसने या उठने, बड़े-बड़े भागों के धंसने या उठने से इनका निर्माण होता है। कश्मीर का वूलर झील, तो आप समझिए यहाँ पर कश्मीर का जो वूलर झील है इसका उदाहरण है किसका? विवर्तनिक झील का। विवर्तनिक झील का जो कश्मीर की वूलर झील है वो विवर्तनिक झील का उदाहरण है, जो कि झेलम नदी पर स्थित है। और अगर वूलर झील से क्वेश्चन बनता है, यह भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। आपको याद रखना है, यह भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। कौन सी झील? तो वूलर झील, ठीक है, जिसको हम विवर्तनिक झील कहते हैं और विवर्तनिक झील प्राकृतिक झील का ही हिस्सा है, ठीक है। चलिए अब आ जाता है लैगून झील। लैगून झील क्या होती है? तो लैगून जो झीलें होती हैं, जिनको हम अनूप झील के नाम से भी जानते हैं, जिनको हम किस नाम से जानते हैं? तो जिनको हम अनूप झील के भी नाम से जानते हैं। तो दोस्तों बहुत ही ध्यान से देख लीजिए, ये लैगून झीलें होती क्या हैं? तो तटीय समुद्र जल का कुछ भाग बालू या प्रवाल भित्ति द्वारा मुख्य भूमि से अलग झीलनुमा आकृति बना लेता है, इसे लैगून झील कहते हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज बताऊँ, जो लैगून झीलें होती हैं वो हमेशा समुद्र के किनारे यानी कि समुद्र तट पर ही पाई जाती हैं, ठीक है। जैसे चिल्का सबसे बड़ी लैगून झील है, आपको याद रखना है जो चिल्का झील है वो भारत की सबसे बड़ी लैगून झील है, यह सबसे बड़ी तटीय झील भी है। तो आपको एक क्वेश्चन ये भी याद रखना है, जो चिल्का झील है जो कि लैगून झील है और भारत की सबसे बड़ी तटीय झील है। दोस्तों यहाँ पर जो नौसेना का प्रशिक्षण केंद्र भी स्थित है, आपको ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नौसेना का प्रशिक्षण केंद्र किस झील के किनारे स्थित है, तो आपको याद रखना है नौसेना का प्रशिक्षण केंद्र, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो लैगून झीलें हैं उनको हम देख लेते हैं कौन-कौन सी जो लैगूनी झीलें हैं और वो कौन-कौन से राज्य में स्थित हैं। जो पुलिकट झील है वो आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु में है, जो कि लैगून झील है। जो वेम्बनाड झील है ये आपकी केरल में पड़ती है और ये भी लैगून झील है। अष्टमुडी, अष्टमुडी जो कि केरल में पड़ती है, ये भी आपकी लैगून झील है। दोस्तों इंपॉर्टेंट है कोलेरू झील, कैसी झील है तो आपको याद रखना है लैगून झील है जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो दोस्तों ये सारी झीलें जो हमने बताई है, जो डिस्कस की है, ये सारी लैगून झील हैं। और लैगून झीलें का निर्माण कैसे होता है तो मैं आपको बता दूँ, समुद्र के जल से ही इनका निर्माण होता है, यानी कि समुद्र के तट पर ही लैगून झील पाई जाती है। आपको बस इतना याद रखना है, ठीक है। चलिए दोस्तों अगली झील जो प्राकृतिक झील है, अगली प्राकृतिक झील हिमानी निर्मित झील, हिमानी निर्मित झील भी प्राकृतिक झील है। तो दोस्तों हिमानी या हिमनद के अपरदन, अपरदन मतलब गलने से, हिमानी या हिमनद के गलने से बनी झीलें राकस ताल जैसे हो गया, नैनीताल, भीमताल, समताल इसके उदाहरण है। आपको याद रखना है हिमानी निर्मित झील क्या होती है, जो हिमानियों से निर्मित होती हैं, यानी हिमानी और हिमनद के अपरदन से, मतलब अपरदन यानी कि गलने से जिन झीलों का निर्माण होता है उन्हें हम हिमानी झील कहते हैं। इनमें कौन कौन सी याद करना है आपको, राकस ताल हो गई, नैनीताल हो गई, और ये सारी झीलें आपको पहाड़ों पर ही पाई पाई जाएँगी। ये सारी झीलें आपको पहाड़ों पर ही मिलेंगी, जैसे भीमताल हो गई, समताल हो गई, इनके उदाहरण है। और ये सारी बेटा कहाँ पर हैं तो आपको याद रखना है उत्तराखंड में है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट झील है वायु निर्मित झील, ये भी आपका प्राकृतिक झील से ही निर्मित है, ठीक है। तो दोस्तों हवा द्वारा सतह की मिट्टी को उड़ाकर ले जाने से ऐसी झीलों का निर्माण होता है, इन्हें प्याला झील भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट है प्याला झील किसे कहते हैं, तो वायु निर्मित झील जो होती हैं इन्हें हम प्याला झील कहते हैं। राजस्थान की सांभर, डीडवाना, पंचभद्रा प्रमुख उदाहरण है। तो आपको याद रखना है ये सारी झीलें अधिकतर राजस्थान में ही पाई जाती हैं, ठीक है। तो सांभर, डीडवाना, पंचभद्रा प्रमुख उदाहरण है किसकी है, तो वायु द्वारा निर्मित झील है ये सारी, ठीक है। चलिए अब यहीं पर देख लेते हैं डेल्टाई झील, ये भी प्राकृतिक झील है। तो डेल्टाई झील कैसी होती है, तो डेल्टाई झील का निर्माण डेल्टाई प्रदेशों में कई वितरिकाओं के मध्य छोटी बड़ी झीलों के रूप में होता है, ठीक है। अब जो प्रातः मीठे जल की होती हैं, आपको ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो डेल्टाई झील होती हैं वो प्रायः मीठे जल की झीलें होती हैं, जैसे कोलेरू झील। कौन सी झील है, कोलेरू झील, और ये एक लैगून झील भी है और आपको मैं बता दूँ डेल्टाई झील भी है, ठीक है। तो याद रखना है कोलेरू झील जैसे आपका लैगून झील उसमें ऑप्शन नहीं होता है तो आप डेल्टाई झील लगा देंगे। और ये है कहाँ पर, तो आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश में है। कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश पर है।
चलिए तो फटाफट देख लेते हैं चित्र के माध्यम से कौन सी झीलें कहां पर हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि ये झील कहां पर है, वो झील कहां पर है। तो फटाफट देख लेते हैं, शुरुआत से देखेंगे, जम्मू कश्मीर से स्टार्ट करेंगे। तो ये आपका हो गया जम्मू कश्मीर का भाग, तो आपको याद रखना है अभी वूलर झील कहां पर है, तो जम्मू कश्मीर में है। डल झील कहां पर है, जम्मू कश्मीर में। वेरीनाग, शेषनाग, अनंतनाग, सोमीरी और मानसबल, सोमोरीरी और मानसबल, ये सारी झीलें जम्मू कश्मीर में है। इंपॉर्टेंट है मानसबल, शेषनाग, बेरीनाग, डल, वूलर, अनंतनाग और सोमोरीरी भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हिमाचल प्रदेश की। तो हिमाचल प्रदेश में दोस्तों कौन-कौन सी झीलें हैं? रेणुका, चंद्रताल और सूरजताल। रेणुका, चंद्रताल और सूरजताल कहाँ की झील है, तो आपको याद रखना है हिमाचल प्रदेश की झील है। दोस्तों यहीं पर उत्तराखंड की झील आपको याद कर लेना है अभी, नैनीताल हो गई, देवताल, जिसमें अधिकतर पीछे ताल जुड़ा होता है, वो सारी झीलें आपकी उत्तराखंड में पाई जाती हैं। जैसे नैनीताल हो गया, देवताल हो गया, राकस ताल हो गया, भीमताल, सात ताल, खुरपा ताल, रूपकुंड और नैकुचिया ताल, ये सारी झीलें आपका उत्तराखंड में पड़ती हैं। दोस्तों अब चलते हैं पंजाब की ओर। तो पंजाब में कौन-कौन सी हैं, तो पंजाब में अभी झीलों है नहीं, राजस्थान की देख लेते हैं। तो राजस्थान की झीलों की अगर बात करें तो सांभर, पंचपदरा, ढेबर, पुष्कर, नक्की, जयसमंद, राजसमंद और पिछौला, ये सारी झीलें कहाँ पर हैं, तो आपको याद रखना है राजस्थान में है। अभी दोस्तों जो जो झीलें प्रमुख हैं उनके बारे में विस्तृत अध्ययन भी कर लेंगे, तो तुरंत कर लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद देख लेते हैं कि सिक्किम में कौन सी है। तो सिक्किम में इंपॉर्टेंट झील है चोलामू। कौन सी? चोलामू झील कहां पर है, तो आपको याद रखना है चोलामू झील सिक्किम में पड़ती है, ठीक है। चलिए, और एक झील यहां पर बिहार में कांवर झील आपको इंपॉर्टेंट है। कांवर झील कहां पर पड़ती है? बिहार में पड़ती है। मध्य प्रदेश में भोजताल झील, भोजताल झील कहां पड़ती है? तो मध्य प्रदेश में पड़ती है। चिल्का झील, चिल्का झील कहां पर पड़ती है? तो आपको याद रखना है चिल्का झील पड़ती है ओडिशा में। कहां पर पड़ती है? ओडिशा में पड़ती है। अब यहां पर देख रहे रहे हैं कि नल सरोवर और नारायण सरोवर, ये झीलें कहां पर हैं? तो आपको याद रखना है गुजरात में है। कहां पर है? गुजरात में है, आपको ये भी याद रखना है। चलिए दोस्तों कुछ दक्षिण की झीलों की अगर चर्चा करें तो जैसे कोलेरू, पुलिकट, हुसैन सागर, निजाम सागर, नागार्जुन, ये सारी कहाँ पर हैं? तो ये सारी झीलें आपकी पड़ जाती हैं आंध्र प्रदेश में। कहाँ पर पड़ती हैं? आंध्र प्रदेश में पड़ती हैं, जिसमें पुलिकट झील आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में पड़ती है और तमिलनाडु की सीमा रेखा भी बनाती है, इसलिए तमिलनाडु भी सही हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर कराकल कहाँ पर है? तो कराकल भी तमिलनाडु में है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट है वेम्बनाड झील। वेम्बनाड झील कहाँ पर है? वेम्बनाड झील केरल में है। कहाँ पर है? केरल में है। और अष्टमुडी कहाँ पर है? ये भी आपको याद रखना है, केरल में ही है।
चलिए तो अब वुलर झील की चर्चा कर लेते हैं। जो वुलर झील कहाँ पर है और इसकी क्या-क्या खासियत है, तो फटाफट देख लेते हैं। जम्मू कश्मीर में स्थित भारत की बृहदतम ताजे पानी की झील है। आपको याद रखनी है जो वुलर झील है ये बृहदतम सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है और वुलर झील झेलम नदी पर निर्मित है। आपको याद रखना है किस नदी पर निर्मित है, तो झेलम नदी पर निर्मित है। और किस प्रकार की झील है, तो प्राकृतिक झील है और विवर्तनिक झील है। इसको हम गोखुर झील भी कहते हैं। विवर्तनिक झील को ही हम गोखुर झील भी कहते हैं। तो आपको याद रखना है जो वुलर झील है वो कौन सी झील का उदाहरण है, तो विवर्तनिक झील का उदाहरण है। अब बात करते हैं डल झील की, ये भी आपकी जम्मू कश्मीर में पड़ती है। तो डल झील जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में हिमानी निर्मित ताजे पानी की झील है, ताजे जल की झील है। कौन सी? डल झील है। और ये किस झील का उदाहरण है, तो हिमानी निर्मित झील का उदाहरण है, आपको याद रखना है। चलिए अब अगली झील के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगली झील आपके सामने आ चुकी है जयसमंद झील, ढेबर झील, जो कि उदयपुर में स्थित है। कहां पर स्थित है? उदयपुर राजस्थान में स्थित है जयसमंद झील या ढेबर झील। दोस्तों राजस्थान में मीठे पानी की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है, तो आपको याद रखना है जयसमंद झील है। इस झील का निर्माण मेवाड़ के राणा जयसिंह ने, किसने की थी, तो जयसिंह ने किया था इस झील का निर्माण। और कैसे किया था, तो गोमती नदी, झामरी व बागर नदियों का पानी रोककर किया था। ठीक है, बगार नदी और जो झामरी नदी थी उसका पानी रोककर इन्होंने किया था। तो दोस्तों इस झील में छोटे बड़े सात टापू हैं। आपको याद रखना है इस झील में कितने टापू हैं, तो सात टापू हैं। इनमें सबसे बड़े टापू का नाम क्या है, तो बाबा का भगड़ा धबकड़ा है। क्या है? भंगड़ा धबकड़ा है। और उससे छोटे का नाम प्यारी है। क्या है? उससे छोटे का नाम प्यारी है। इन टापुओं पर आदिवासी समुदाय के लोग निवास करते हैं। जयसमंद झील से उदयपुर जिले को पानी के पानी की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। दोस्तों जयसमंद झील को पर्यटन केंद्र के रूप में भी विकसित किया जा रहा है। दोस्तों इस झील से श्यामपुरा व भट्टा दो नहरें भी निकलती हैं। आपको याद रखना है श्यामपुरा व भट्टा जो नहरें हैं किस झील से निकलती हैं, तो याद रखिए जयसमंद झील से निकलती हैं। अब बात कर लेते हैं फटाफट चिल्का झील की। तो दोस्तों चिल्का झील जो कि उड़ीसा राज्य में स्थित है, यह भारत की सबसे बड़ी लैगून झील है और सबसे बड़ी तटीय झील भी है। दोस्तों यह एक खारे पानी की झील है, आपको याद रखना है यह एक खारे पानी की झील है। रामसर आर्द्र भूमि सूची के अंतर्गत चिल्का को 1981 में शामिल किया गया था, याद रखना है आपको। चिल्का झील के अंदर कई छोटे-छोटे द्वीप हैं जिसमें नालाबाना द्वीप प्रमुख है। कौन सा? नालाबाना द्वीप प्रमुख है, जो कि चिल्का झील के अंदर द्वीप बना हुआ है, यानी कि टापू है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं पुलिकट झील, जो पुलिकट झील तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश की सीमा पर स्थित है। तो दोस्तों यह झील आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है। यह 350 किलोमीटर में फैला एक लैगून झील है। आपको मैं बता चुका हूं तो जो पुलिकट झील है वो लैगून झील का उदाहरण है। इसका चौरासी प्रतिशत आंध्र प्रदेश व सोलह प्रतिशत तमिलनाडु की सीमा में स्थित है, यानी कि जो चौरासी परसेंट हिस्सा है वो आंध्र प्रदेश में है और सोलह परसेंट तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है। चलिए अब लोकटक झील की बात कर लेते हैं फटाफट। तो लोकटक झील आपके सामने आ चुकी है। यह मणिपुर के विष्णुपुर किस जिले में पर है? तो मणिपुर के विष्णुपुर जिले में स्थित है। यह उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी 300 किलोमीटर 300 किलोमीटर में फैली झील है। दोस्तों यह विश्व की एकमात्र झील है जो तैरती झील के नाम से प्रसिद्ध है। जो लोकटक झील है यह विश्व की एकमात्र ऐसी झील है जो तैरती झील के नाम से प्रसिद्ध है। अपनी उत्पादकता और जैव विविधता के कारण यह झील मणिपुर की जीवन रेखा कहलाती है। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि कौन सी कौन सी झील मणिपुर की जीवन रेखा कहलाती है, तो आपको बताना है लोकटक झील मणिपुर की जीवन रेखा कहलाती है। दोस्तों बात आ गई है इंपॉर्टेंट झील जो कि सांभर झील है। तो सांभर झील के बारे में फैक्ट जान लेते हैं। यह झील जयपुर की फुलेरा, जयपुर की फुलेरा तहसील में स्थित है। आपको याद रखना है जो सांभर झील है ये जयपुर में स्थित है और जयपुर की फुलेरा तहसील में स्थित है। दोस्तों बिजोलिया शिलालेख के अनुसार इसका निर्माण चौहान शासक वासुदेव ने करवाया था। आपको याद रखना है सांभर झील का निर्माण किसने करवाया है, तो वासुदेव ने करवाया था। दोस्तों यह भारत में खारे पानी की आंतरिक, खारे पानी की लैगून झील आपको याद रखना है जो कि चिल्का है। और खारे पानी की अगर आंतरिक झील के बारे में बात की जाएगी तो आंतरिक झील जो सबसे बड़ी है वो आपकी सांभर झील होती है। भारत की सबसे बड़ी आंतरिक झील कौन सी है, तो सांभर झील है। इसमें खारी, खंडेला, मेंथा, रूपनगढ़ नदियां आकर गिरती हैं। आपको याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट है, छोटी छोटी नदियां हैं, खारी, खंडेला, मेंथा, रूपगढ़ नदियां आकर इसमें गिरती हैं, जिससे सांभर झील का निर्माण होता है। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट यह भी है कि यह देश का सबसे बड़ा आंतरिक स्रोत है। यहाँ मार्च से मई माह के मध्य नमक बनाने का कार्य किया जाता है। यानी कि आपको पता है जो झील है ये खारे पानी की झील है, इस वजह से यहाँ पर नमक बनाने का कार्य किया जाता है। और यहाँ पर रेस्ता नमक, क्यार नमक दो विधियों से तैयार किया जाता है। एक रेस्ता नमक है, एक क्यार नमक, दो विधियां हैं, उन विधियों से तैयार किया जाता है यहाँ पर नमक। यहाँ नमक केंद्र सरकार के उपक्रम हिंदुस्तान साल्ट लिमिटेड की सहायक कंपनी सांभर साल्ट लिमिटेड द्वारा तैयार किया जाता है। सांभर साल्ट लिमिटेड कहाँ पर है, तो आपको याद रखना है राजस्थान में है। ठीक है, तो भारत के कुल नमक का उत्पादन 8.7% यहां से उत्पादित होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा नमक कहां पर उत्पादित होता है, तो आपको याद रखना है सबसे ज्यादा नमक उत्पादित किया जाता है राजस्थान में। और 8.7% कहां पर उत्पादित होता है, तो आपको याद रखना है सांभर झील से।
चलिए इंपॉर्टेंट झील आपके सामने आ चुकी है, बेम्बनाड झील। बेम्बनाड झील के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। यह केरल यह केरल में स्थित एक लैगून झील है। इसे भारत की सबसे लंबी 96.5 यानी छियानवे दशमलव पाँच किलोमीटर लंबी है। तो आपको यह भी याद रखना है, जो भारत की सबसे लंबी झील के बारे में बात करेंगे तो बेम्बनाड झील है जो कि केरल राज्य में स्थित है और इसे लैगून झील का उदाहरण मानते हैं। लैगून झील है, ये किस टाइप की झील है तो आपको याद रखना है लैगून टाइप की झील है। इस झील के पूर्वी तट पर कुमार कोरम पक्षी अभ्यारण्य है। तो कुमार कोरम पक्षी अभ्यारण्य किस झील के निकट है या किस झील के पूर्वी तट पर है तो आपको याद रखना है कुमार कोरम पक्षी अभ्यारण्य बेम्बनाड झील के पूर्वी तट पर स्थित है। ठीक है, प्रसिद्ध नेहरू ट्रॉफी नौकायान प्रतियोगिता, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है। नेहरू ट्रॉफी नौकायान प्रतियोगिता इस झील में प्रतिवर्ष ओणम पर्व के अवसर पर आयोजित की जाती है। आपको मैं बता दूं जो ओणम पर्व है वो केरल का राष्ट्रीय पर्व है। ठीक है, तो आपको याद रखना है। ठीक है, अवसर पर आयोजित की जाती है। इसी झील में वेलिंगटन द्वीप भी स्थित है। आपसे भी ये भी पूछा जा सकता है कि वेलिंग, वेलिंगटन द्वीप कहां पर है, तो आप केरल बताएंगे और किस झील में पूछा जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट, सारे क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आपका आंसर होगा वेम्बनाड झील में ही वेलिंगटन द्वीप है। दोस्तों जहां पर भारत का सबसे छोटा राजमार्ग जो N H forty seven, N H forty seven आपका स्थित है, वो कहां पर स्थित है, तो वेलिंगटन द्वीप पर स्थित है। वेलिंगटन द्वीप पर स्थित है, आपको याद रखना है। चलिए अगली झील आपके सामने फिर से आ चुकी है, फटाफट देख लेते हैं। पंचभद्रा जो कि बाड़मेर में है और बाड़मेर राजस्थान में पड़ता है। ठीक है, तो राजस्थान के बाड़मेर जिले के बालोतरा के पास स्थित है। इस झील का निर्माण पंचाभील के द्वारा कराया गया। किसके द्वारा कराया गया, तो आपको याद रखना है बेटा, पंचाभील के द्वारा कराया गया है, अतः इसे पंचभद्रा कहते हैं। पंचाभील के द्वारा कराया गया, इसी वजह से इसे पंचभद्रा कहते हैं। इस झील का नमक समुद्री झील के नमक से मिलता जुलता है। तो इस झील का जो नमक है वो आपको याद रखना है, समुद्री झील के नमक से मिलता जुलता है। इस झील से प्राप्त नमक अट्ठानवे प्रतिशत मात्रा सोडियम क्लोराइड है, अतः यहां से प्राप्त नमक उच्च कोटि का है। इस झील से प्राचीन समय से ही खारवाल जाति के 400 परिवार मोरली वृक्ष की टहनियों से नमक के क्रिस्टल स्फटिक तैयार करते हैं। तो याद रखना है जो नमक के स्फटिक तैयार करते हैं वो 400 परिवार जो मोरली वृक्ष की टहनियों से नमक पर तैयार करते हैं वो यहीं पर आसपास रहते हैं। अब बात करते हैं अष्टमुडी झील की। तो अष्टमुडी झील जो कि केरल की प्रमुख झील है, केरल के कोमला जिले, कहां पर? तो केरल के कोमला जिला स्थित लैगून झील जिसकी आठ शाखाएं हैं। कहां पर? कोमल जिला यानी इसी का कोमला जिला भी कहते हैं, तो केरल में स्थित है। दोस्तों रामसर समझौते द्वारा इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि घोषित किया गया है। ठीक है, तो रामसर समझौते द्वारा इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि घोषित भी किया जा चुका है।
अब बात करते हैं चोलामू झील, जो कि सिक्किम की प्रमुख झील है। आपको याद रखना है ये झील कहाँ की है, सिक्किम की है। दोस्तों यह सिक्किम के उत्तरी भाग में 18,000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है, जो भारत की सबसे ऊंची झील है। तो पूछा जाता है भारत की सबसे ऊंची झील कौन सी है, तो चोलामू झील है, जो कि सिक्किम राज्य में स्थित है। चलिए थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। भारत की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है, तो चिल्का झील है, जो कि उड़ीसा में स्थित है। भारत की सबसे अधिक खारे पानी की झील कौन सी है, सांभर झील है, राजस्थान में स्थित है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, तो आपको याद रखना है वुलर झील है, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। दोस्तों भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील, कृत्रिम झील पूछा जा सकता है, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है, तो गोविंद सागर झील है, जो कि पंजाब राज्य में स्थित है और सतलज नदी पर है, आपको यह भी याद रखना है। दोस्तों अगला है भारत की सबसे ऊंचाई पर निर्मित झील कौन सी है, तो सबसे ऊंची झील की अगर बात करें तो अभी मैंने बताया है चोलामू झील है, जो कि सिक्किम राज्य में स्थित है। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल प्राप्त करनी है, पीडीएफ फाइल प्राप्त करनी है तो आप eight eight five three two seven eight four five one पर अपना नाम और पता किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं लिखकर भेज देंगे तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ लिया जाएगा, और नहीं तो आप टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। हमारा हमारा टेलीग्राम चैनल को आपको ढूंढने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, केवल टेलीग्राम पे जाकर सर्च बॉक्स में सर्च करना है PHOENIX ACADEMY को, और वहां से आपको PHOENIX ACADEMY में ज्वाइन हो जाना है। वहां से आपको अन्य प्रकार की भी पीडीएफ फाइल प्राप्त होती रहेंगी। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा है जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों इसी उत्साह और उमंग के साथ फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जय भारत, वंदे मातरम।